Module 101 Direct Assessment for Suppression Anxiety Disorder So, हमने बहुत दफ़ा ये बात की कि जब भी हम Direct Assessment की बात करते हैं तो हम Psychometric Assessment की बात करते हैं जिसके हंदर हम ऐसे Psychological Test जो है उनको यूज करते हैं जिसकी मदद से हमें ये पता चल सके कि either the child is experiencing that particular disorder or not तो यहां पर जो different type के जो test है वो available है जिसकी मदद से आप बचे के जो anxiety level है उसको मेर कर सकते हैं लेकिन usually जो आम तोर पर use किया जाता है वो children manifest anxiety scale है उसका revised version available है इसी तरह state and trait anxiety scale for children है जिससे आपको ये पता चलता है कि उस time पर state at the moment and the trait later on later on or the complete pattern of his or her personality जो है वो किस किसम की है उसकी तो ये भी आपको इससे पता चलेगा then multi-dimensional anxiety scale for children इसकी मदद से आपको उसके जो different levels है जिसना physical anxiety कितनी है उसको उसकी cognitive जो appraisals है वो किस किसम की है इस किसम की जो सारी multi-dimensionality होती है regarding the anxiety वो आपको पता चल सकेगा यहां हम इनको one by one discuss करेंगे for example अगर हम बात करते हैं revised children manifest anxiety scale की तो इसके अंदर mainly आप देखेंगे कि 37 items हैं और 37 items में जो responses देने हैं बच्चे ने वो yes or no में देने हैं so for example पहला item है I have trouble making up my mind तो अगर तो बच्चे को यह problem होगा तो definitely वो yes के उपर response करेगा और अगर नहीं होगा तो वो no को circle कर देगा तीक है इसी तरह I get mad easily तो अगर इसका उसने yes जवाब देना है तो वो yes को circle कर देगा अगर no करना है तो वो no को circle कर देगा यह tick कर देगा तीक है इसी तरह I am always good तो इसमें अगर उसने yes कहना है तो वो yes को tick कर देगा अगर नहीं कहना तो वो no को tick करेगा तीक है इसी तरह इसमें आइटम है I am nervous तो इसमें भी अगर उसने yes कहना है तो वो yes को कट देगा no कहना है तो वो no को कट देगा इस तरह आपके पास एक total इसका score आजएगा जिसकी मदद से आपने इसके percentile और इसके norms में जो है उसकी standing देखके देखना है कि आईदर बच्चा जो है वो cut off से ओपर fall कर रहा है या नीचे fall कर रहा है then हम state rate anxiety scale की बात करते हैं तो इसके अंदर जो first part है वो at the moment है ठीक है at the moment here we go so here you can see at the moment यानि उस वकत जिस वकत बच्चे को आपने के questionnaire दिया है हम उस वकत के बारे में पूछ रहे है like the child say I feel calm so if he feels calm तो वो ये कहेगा के very much so ठीक है तो वो four पे cut देगा अगर वो उसको लगेगा moderately so तो वो three पे cut देगा somewhat पे वो two पे cut देगा not at all पे वो one पे cut देगा अब जिस तरह वो for example इसमें item है I am relaxed तो अगर उसको लगेगा not at all तो वो not at all को क्या करेगा circle कर देगा I feel pleasant अगर उसको लगेगा somewhat तो वो दो के ओपर circle कर देगा otherwise वो जिस पर भी उसको feel होगा वो उसके ओपर circle कर देगा तो इस तरह वो in items को circle करेगा then the other form is about the trait anxiety ठीक है और इसके अंदर क्या term है कि journally feel कि ज़्यादा तर बच्चा जो है आम तर पर कैसे feel करता है अब इसमें भी almost जो अगर आप items देखे तो उससे पुछा गया है कि I feel pleasant अगर pleasant feel कर रहा होगा तो वो तीन के ओपर कर देगा यानि often journally feel अब generally feel का मतलब है कि it is not about the moment it is about कि routine में आपका mood कैसा होता है या routine में आप कैसा feel करते हो then I feel rested तो अगर sometimes होगा तो वो 3 पे कर देगा I feel I am content अगर वो content खुद को feel करता है तो वो 4 पे कर देगा नहीं करता तो 1 पे कर देगा इस तरह वो एक एक item को पढ़ता जाएगा और अपने responses को reply करेगा journally में ठीक है अब जो state scale है ये वाला और ये जो हमने trait scale है ये वाला इन दोनों के scores जो है वो independently आप calculate कर सकते हैं और उसमें आपको ये पता चलेगा कि बच्चे का सिरफ जो anxiety का मसला है वो state का है कि उसकी जो personality है वो उसके trait में इस तरह का आ रहा है ठीक है ये टाउक्ट अबाट the multi-dimensional anxiety scale for children multi-dimensionality में we have almost 39 items और 39 items में different जो हैं उस बच्चे से हम पूचेंगे चीजे और जिसका उसने reply करना होगा for point rating scale पे जिसमें never really sometime and often जो है वो हमारे पास reading skills है for example the child said my child feels tense or upset ठीक है तो आपने उसके parent से जो है वो पूचना है कि तो वो बताएंगे कि my child feels tense or uptight तो अगर इस तरह का होगा often होगा तो वो often को circle कर देंगे इसी तरह my child gets shaky or jittery तो वो अगर इसमें somewhat को करना होगा तो वो somewhat में कर देंगे my child is jumpy अगर उसमें उन्होंने one पे करना होगा तो one पे कर देंगे इसी तरह इस वाले भी सारे items को वो क्या करेंगे fill करेंगे जैसे my child feels shy never तो उसको never पे कर देंगे तो इस तरह जो सारे items हैं उनके response experience देंगे और इसमें हमें help मिलेगी multi-dimensionality of anxiety को measure करने में as well as total score of anxiety level को भी measure करने में और इस तरह के different test जो हैं वो आप use कर सकते हो किस reference में इस जिसको measure करने के लिए कि बच्चे का anxiety level जो है वो कितना है